लेकिन हमको हिजाब बैंड कर दिया गया है असली फाइट करना करते हैं हमें इसके लिए मैदान में उतरने भी रेडी है हुँ सेज एट हिजाब इस नॉट एसेंशल पाट इन इस्लाम हिजाब के लिए लड़ूंगी क्योंकि हिजाब मेरा आइडेंटिटी है मेरा आगे हमारा क्या होगा अगर आप लोगा आज आवाज उठाए रहते हैं आवाज उठाए रहते हैं सागत है आपका एन नाइन न्यूज में मैं हूँ आपके साथ सानिया गड़ेद असलाम वालेकुम रहमतुलाहिवा बरकातो हुँ हिजाब को मैं पसंद करती हूँ और हिजाब हमारी इज़त वगार की बात है हमारी इज़त वगार को किसी को भी छिनने नहीं देंगे मैं एक इंडियन होने के नाते कॉंस्टिटीशन और जीडिशेरी के हटली रेस्पेक करती हूँ हमारा मुल्क सेकलर है लेकिन यहां हिंडियो त्वाइड अपनाया जाता है हम हाई कोड में पेटिशन दालने का क्या मतलब था ता कि पेटिशन हमारे हक में आए अब जब के हिजाब को बेविजाब करते हुए इसलामी अमल को गएर इसलामी अमल बताया जा रहा है आज के इस इंटरनेट के दोर में पेट्स को तक कपड़े पहनाते हैं लेकिन हम को हिजाब बैंड कर दिया गया है असलाम ऑलाइकूm असलाम अलेकूम, विजाब हमारा इसलाम का एक essential part है, हमें इसके साथ कभी भी compromise नहीं होते High Code से हमना इंसाफ मिलता बूल को एक उमीद थी हमना, लेकिन High Code के फैसले से हमना जरा भी satisfy नहीं है ये एक हमारा fundamental right है जो हमना Indian constitution देखो है हमारे community के जो भी leaders है, जो भी उल्मा है, आप बाहर निकलना, इसके बारे में बात करना और हमना support करना और जो हमें उल्मा है ना, आको हमना बोलना, हिजाब अगर हमारा इसलाम का एक essential part नहीं रहता तो हमें इत्ती आवास नहीं उठाते थे हमें हमारे जुडिशियर के उपर पूरा भरोसा था कि हमें जस्टिस मिलेगा और हमें हमारे constitution rights ग्रांड कर दिये जाएंगे लेकिन आज का जो verdict आया है जिसमें कहे रहे हैं कि हिजाब इसलाम का essential part नहीं है जिससे मैं बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ क्यूंकि अगर वो essential part नहीं होता तो मैं इतना struggle नहीं करती और इतना compromise भी नहीं करती अपने studies को लेकर जो हाई कोट ने जो decision दिया है वो बेजले से क्यूंकि इसलाम में हिजाब एक essential part नहीं कहता है और मुझे बस इतना कहना है कि I am not going to give up और मैं लड़ूंगी मेरे हिजाब के लिए लड़ूंगी क्यूंकि हिजाब मेरा identity है मेरा pride है and में हिजाब के लिए कितना हो सकते उतना लड़ूंगी क्लासे अटेंड आगो दिल्ला लेडर्स प्लीज कम आउट एंड सपोर्ट और कॉंस्टिशनल राइट प्लीज सपोर्ट अस नाव नमक फंडमेंटल राइट स्केल तिरुदू विच इस डिनाइड बाई हाइग कोट हूँ हिजाब इस एसेंशल पार्ट इन इसलाम हिजाब इस एसेंशल पार्ट इन इसलाम असलाम हुलेकुम आज के फैसले ने बहुत माईस किया है क्योंकि ऐसे फैसले की बिल्कुल उम्मीद हमें नहीं थी जहां तक हम जानते हैं कि जुडिशरी डिमोकरसी का एक पिलर है जहां सिर्फ इनसाफ हुआ करता है अगर आज के फैसले ने बहुत मायूस किया है और हमें फैसला बिलकुल नहीं मानेंगे कि ये एक तरफा फैसला है जहां तक हमें इंसाफ नहीं मिलेगा हम अपने लड़ाई जारी रखेंगे और अपना हख वापस लेकर ही आएंगे और मैं ये पूछना चाहती हूं कि कहां है हमारे उल्मा कहां है हमारे खौम के रहनुमा क्या आप भी अपनी खौम की बच्चियों के लिए बात नहीं करेंगे क्या आप भी अपनी खौम की बच्चियों के लिए आवाज नहीं उठाएंगे आज हमारा हिजाब गया है, कल हमारा बुर्खा चले जाएगा, परसों हमारी नमाज चले जाएगी, एक एक करके हमारी पूरी आइडेंटिटी छीन रहे हैं, क्या आप लोग अब भी हमारे लिए आवाज नहीं उठाएंगे, अब नेक्स्ट वीक से हमारे एक्जाम्स आ रहे हैं, हम कैसा करना, आगे हमारा क्या होगा, अगर आप लोगा आज आवाज उठाए रहते हैं, आवाज उठाके हमारे लिए कुछ सजेस्ट करें, और हमारे लिए कुछ रास्ता निकाल के दें, और खबरों के लिए देखते रहे हैं, ए-9 नाइन न्यूस, प्रती दिन दो क्या? अपडेट का गी नम गोच और लाइक मारी शेर मारी ह Tracy मत हो subscribe मारी in